हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब वैसे मेरे तबर ठीक नहीं है बट उमीद है आप अच्छे से होंगे तो जैसा कि आप लोगो पता है कि लेडीज वाश का काफी ज्यादा क्रेश चल रहा है तो यहाँ पर नॉइस कैसे पिछे रहे सकता है तो नॉइस ने भी एक बहुती प्रीमियम स्मार्ट वाश को लाँच कर दिया है जो कि लेडीज को टार्गेट करने वाली है और इस वाश का नाम में नॉइस फिट दिवा तो आज इसका डिटेल रिवी होने वाला है वैसे वाश काफी ज्याद है प्रीमियम है और इसमें एमिले डिस्प्ले मिलने वाली है तो सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में वीडियो पूरी देखें और पसंद आतो लाइक करें बाके चैनल पर नए आया है तो भाई सब्सक्राइब भी कर लें चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहां पर वाश के डिजाइन मनुई मिल जाती है और काफी सारे फीचर्स को हाइलाइट किया गया है बाकी बॉक्स को उपन करते हैं पहले यहां पर आपको लिफाफा दिया गया है जिसमें आपको नएस के स्टीकर्स उसके बाद वारंटी कार्ड और यूजर मैनुवल दी गई है उसके बाद यह रही वाच जिसको निकलते हैं और फिलहाल रगते हैं साइड में उसके बाद यहां पर एक चार्जिंग डॉक मिल जाता है जिस पर रखकर आप वाच को चार्ज कर सकते हैं जो कि मुझे काफी सही लगा तो यही सारी चीज़े बॉक्स में दी गई हैं बाकी अब आते हैं वाच के तरफ और देख सकते हैं लुक हुआ इस वाच काफी शांदार लग रही है इसको अन करते हैं और फॉन से पैर करते हैं बाकी इस वाच में आपको Noise Fit Focus अप का सपोर्ट दिया गया है और पैर करना काफी एज़ी है बस अप को अपन करना है उसके बच जाना है एड डिवाइस पे और यहाँ पर वाच आ जाएगी इस पर टैप कर देना है उसके बाद वाच पर नोटिफिकेशन आएगी उसको ओक पर टैट करसकते है उसके बच्च केवाइस मे जाएंगे तो यहां से वाच को कस्टमाइज कर सकते हैं जैसा की नोटिफिकेशन हो गया इसके बद अलारम होगया रिमाइडर होगया वाच फ़िस को अब सेट कर सक्ते हैं उसके लिचर को सालोंगे तो आपको सार surfaces इसमें मि जो कि दिखने में काफी ज्यादा खूपसरत लगती है क्योंकि यहां पर जो glass मिलता है वो diamond cut glass मिलता है और दिखने में काफी मस लगता है और right side में crown button मिल जाती है जो कि normal button कोई functional crown नहीं है तो design काफी बढ़ है इस watch की और इसकी build quality भी काफी ज्यादा धग डिए यह पर जो frame मिलता है वह metal का जिया गया है और इसका जो strap में मिलता है और इस तरह को mesh design मिल जाती है इसमें हालाकि आपको 2 variant पटै एक तो leather strap के साथ आती है और दूसरी में मेश वाल स्ट्रैप के साथ आती है तो डिजाइन बिल्क वाट है काफी ज्यादा दगड़ी है इस वाच की और इसमें IP 67 की रेटिंग मिल जाती है तो लगबग एक मिटर गहरी पानी तक इस वाच को यूज कर सकते हैं जो कि ठीक है बट अगर IP 68 होता तो और बहतर होता बात करें सवाच के डिस्प्ले की तो यहाँ पर नौइज ने काफी अच्छा काम किया है क्योंकि यहाँ पर आपको 1.1 इचेस की AMOLED डिस्प्ले मिलने वाली है और यह HD पैनल है तो यहाँ पर जो कलर साथ हैं काफी पंचे आते हैं और डिस्प्ले काफी शार्प है बाकि जाहिर से बात है AMOLED डिस्प्ले है तो यहाँ पर आपको ब्लैक बिल्कुल deep मिलता है और डिस्प्ले काफी ब्राइट है तो आपको आउटर में कोई भी परशानी नहीं होगी और AMOLED डिस्प्लेई तो यहाँ पर आपको Always On डिस्प्लेई का फीचर भी दिया गया है और इसमें आपको दो तरह के वाच्वस मिल जाते हैं एक डिजिटाल दूसरा एनलोग बाकी एक चीज़ अच्छी है कि यहाँ पर जो Always On मिलता है वो आपको काफियात तक ब्राइट मिलता है और कलरफिल मिलता है और दिखने में काफी मस लगता है और इसमें रेश टू एक फंक्शन भी दिया गया है जो कि responsive है और एक चीज़ आपको चार पृकर्ण की इस molto चाल मिल जाती है ऐक तो है इस तरह की लेश टीवी आपको इस तरह की इस तरह मिलता है उसके बाद रॉर्टिटिंग मेन्यू और इसके बाद आपको इस तरह की वौटरफॉलं मिल जाती है अब जहां से नमबर डायल कर सकते हैं, उसके बाद context का feature दिया गया है और इसमें आप 10 context को sync कर सकते हैं, उसके बाद history और यहां पर voice assistant का feature दिया गया है, जो कि अच्छा से वर्क करता है, उसके बाद data में जाए तो यहां पर आपको activity records दिख जाते हैं, जैसे कि steps हो गया, उसके bug 19 sports mode दिया गया है watch में, बाकि आप apps से add कर सकते हैं इसमें, जो कि सही है, उसके बाद workout history हो गया, उसके बाद heart rate, sleep tracking, blood oxygen और message में जाएंगे तो यहां से notification देख सकते हैं, इसमें English का support दिया गया है बट Hindi का support नहीं मिलता है, उसके बाद यहां पर weather मिल जाता है, जहां पर आप इसमें बाद stop watch हो गया, timer हो गया, alarm हो गया, उसके बाद calendar यहां सब्टाइम सेक्टर सकते हैं, उसके बाद calculator, find device और camera shutter यह सारी features मिल जाते हैं, तो यहां पर features को कई भी कमी नहीं है, अब चलते है settings में, तो यहां पर अपको menu style उसके बाद display में जाएंगे, तो यहां पर screen time, AOD को on off कर सकते हैं, customize कर सकते हैं, उसके बाद battery में power saving mode बिल जाता है, vibration को upset कर सकते हैं, उसके बाद QR code और यहां पर password लगा कर वाच को lock करने का feature भी दिया गया है, बाकि system में जाएंगे तो यहां पर system information हो गया, shutdown हो गया, reset, इस सारे options दिये गए हैं, तो features के कोई कमी नहीं है और इसके accuracy भी काफी बढ़े हैं, सबसे पहले इसके pedometer के बाद के लिए तो यह काफी हतक accurate है, और अगर आप 100 steps लेते हैं, तो यह 97-98 count कर लेती है, उसके बाद heart rate के बाद के लिए तो यहां पर sensor काफी बढ़े है, quality का आए, और मैंने इसको check किया और oximeter से compare किया, तो देख tracking के बाद के लिए तो यह कितनी accurate है, वो मुझे नहीं पता है, क्योंकि मैंने इसको check नहीं किया है, बाकि इससे आप breathing exercise कर सकते हैं, तो इस सवाच के accuracy भी काफी बढ़े हैं, और calling वर्चे तो इसमें आपको built-in microphone और speaker दिया गया है, और दोनों काफी अच्छी quality का है, तो इसमें call switch का feature भी दिया गया है, बाकि speaker के वाद मैं आप लोगों को सुना देता हूँ, तो speaker काफी बढ़े हैं, और आपको बात करने में कोई परिशानी नहीं होगी, बाकि यह चीज है, यहाँ पर जब call आता है, तो call on का name निशो करता है, नमबर शो करता है, जो कि update से fix किय जा सकता है, बाकि अभी यह दिकत देखने को मिली मुझे, और इसमें audio switch का feature दिया गया है, जो कि काफी ज़रूरी होता है calling watch में, तो अगर आपको music को watch पर सुनना है, तो हो भी possible है इसमें, बाकि इस watch के UI की बात करें तो यहाँ पर UI काफी smooth मिलता है, और lag नहीं करता है, जै यहाँ पर आड़ भी कर सकते हैं, आपका जो favorite है, उसके बाद display पर tap करके hold करेंगे, तो यहाँ से watch face को change कर पाएंगे, और button को press करेंगे, तो menu में चले जाएंगे, जहाँ पर आपको सारे features मिल जाते है, तो इस तरह का UI दिया गया है, जो कि अच्छा है, अब लाश्ट दिम कब अच्छा होने वाला है, क्योंकि इसमें amulet display, तो अब आते हैं, वर्डिक पे की case watch को लेना चाहिए या नहीं, और इसका price कितना है, तो इसमें दो variant आते हैं, एक है leather stack पे साथ, इसका price है 2,999 रुपे, और दूसरी है इस तरह की metal stack के साथ, और इसका price है 3,499 रुपे, औ और price के according दिखा तो watch काफी शानदार है, सबसे बड़ी बात यहां पर build quality मिलती है, काफी ज्यादा premium मिलती है, और डिस्प्ले है वो amulet display, और डिस्प्ले में ग्लास मिलता है, वो diamond cut glass मिलता है, जो काफी ज्यादा premium लगता है, उसके बाद features काफी सारे मिल जाते है, accuracy भी अच किये था, उसके बाद दूसरी कमी की बात करें तो जब call आता है, तो caller का name निशो करता है, नमबर शो करता है, तो यह मुझे दोख कमी लगी, बाकि अगर आप लोगो को इसके design पसंद आती है, तो रह सकते हैं इसको, और यह specially ladies के लिए होने वाली है, यह gents watch नहीं है, तो आ ऐसे support बनाया रखना और वीडियो पसंद है तो लाइक करते जाना, मिलते हैं अगले वीडियो में अपने ख्याल रखें, बाई